है।
अगर समाज की कोई बेटी इस फील्ड में आना चाहती है, आप लोग की तरह वो भी मतलब कुश्ती लड़ना चाहती है, तो उसके लिए क्या संदेश क्या होगा, सबक क्या आप क्या?
कोई कोई चीज़ कठिन नहीं होता। इंसान अगर करना चाहे तो कोई चीज़, किसी चीज़ को कठिन नहीं बना सकते हैं।
हम्म।
अगर करने का आप ठाने उस चीज़ को तो वो बहुत आसान है।
हम्म
थोड़ी कठिनाइयाँ आएगी लेकिन फिर भी हो जाएगा, धीरे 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 हो जाएगा।
हम्म
हमारे मम्मी पापा नहीं हैं।
हम्म। आपके मम्मी पापा?
नहीं, हमारे मम्मी पापा नहीं हैं। मैं मे, मेरी चार बहन है, एक भाई है।
अच्छा।
तो भाई हैं जो वो जॉब करते हैं।
हाँ हाँ।
मैं और मेरी एक सिस्टर और है जो पहलवानी वो करती है।
हाँ। अच्छा।
तो अभी वो आई नहीं है, वो यहाँ नहीं रहती हैं, वो बाहर।
हम्म। यानी आपकी एक और बहन है, वो भी पहलवानी करती हैं और आप छोटी बहन हैं।
हाँ, मेरी एक पहलवानी है, दो दीदी का। हाँ, मैं छोटी हूँ। काफ़ी साल पहले हुआ पापा, अभी मैं जब एक साल की थी तब पापा का डेथ हो गया था, और जब दस साल की हुई थी तो मम्मी का हो गया।
हम्म, हाँ।
तो जब मुझे गांव में मेरे गेम हो रहा था तो मैं गेम में बहुत आगे थी।
हम्म
मेरे गांव में सबसे एक्टिव मैं ही थी।
हम्म
गाँव रनिंग हो गया, कबड्डी हो गया, खो खो हो गया।
हम्म
हम सरकारी स्कूल में पढ़ते थे तो वहाँ हुआ था।
हम्म
तो उसके थ्रू एक हमारे कोच थे देवेंद्र नाम के, वो हम लोगों को स्टेडियम ले गए।
हम्म
पहली बार हम लोग स्टेडियम देखे, फिर वहाँ हमसे एक कोच से, लेडीज़ कोच थी रेणुपाल, उनसे इंट्रोड्यूस करवाया हम लोगों को।
हम्म हम्म
फिर तब से वो कराने लगे, मतलब प्रैक्टिस कराने लगे।
हम्म हम्म
फिर हमारा पहला कंपटीशन था ना मेरठ में, सब जूनियर मेरठ में था, तो वहीं से
हम्म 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 यानी मम्मी पापा नहीं रहने के बावजूद भी आपने डटा रहा।
बावजूद भी, बाद भी, बावजूद और बाद भी
हाँ। कट, काफ़ी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा होगा आपको।
कठिनाइयाँ तो कह सकते हैं, क्योंकि सर पे माँ बाप के आ, आ, सहारा न रहने पे सब अकेले खुद करना पड़ता है।
हम्म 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 हम्म
तो आप समझ सकते हैं बिना माँ बाप के बच्चे कैसे रह सकते।
काफ़ी कुछ आपने झेला होगा और उसके बाद भी इस मुकाम पे हैं।
हाँ, इस मुकाम पे है। है पहले जा क्या ये सब बात कहने वाली नहीं है। जिसके माँ बाप नहीं रहते उन्हें लोग बहुत भला बुरा कहते हैं। हमारे गांव में भी ऐसा था, हम लोग कहीं जाते थे तो लोगों को लगता था कि हम लोग नाचने जाते हैं।
हम्म, थोड़ा सामने देखिए, सामने। हाँ।
हम लोगों लोगों को लगता था कि हम लोग नाचने जाते हैं।
हाँ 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 हाँ।
धीरे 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 गांव के जितने भी बड़े लोग थे उन लोगों को पता चला कि नहीं ये लोग कुश्ती करती हैं, काफ़ी वीडियोस वगैरह देखे।
हम्म हाँ।
तो अभी भी जो लोग हैं उन लोगों का सोच यही है।
हाँ हाँ।
जैसे हम लोग गांव से मतलब सबसे अलग रहते थे हम लोग, पहनावा हो गया, रहन सहन हो गया, हम लोग कभी ऐसा दिखे ही नहीं कि हम लोगों को ये परेशानी है।
हम्म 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 हम्म
इसके वजह से फिर गांव में जैसा जैसा नाम बना फिर लोग जानने लगे।
हम्म हम्म यानी कि ना मम्मी ना मम्मी है ना पापा है, लेकिन एक कुछ कर गुजरने का एक जज्बा, एक जुनून आज बेटी को इस मुकाम तक ला दिया है।
हम्म।
आप कह रहे थे कि समाज का लोग कई तरह की बातें करते थे, लेकिन आज वही समाज के लोग अब क्या कह रहे हैं आपसे?
अभी वही हमारे गांव के लोग हैं जो हमें एकदम प्राउड से बोलते हैं और पहलवान जी और पहलवान जी, काफ़ी भैया लोग भी हैं, मामा लोग, हम हमारे वहाँ, हम अपने नानी के वहाँ रहते हैं, तो वहाँ के लोग जो लोग हैं वो लोग हमें कहते हैं, मतलब कहते हैं कि आगे बढ़ो, हम लोग हैं साथ, साथ हैं।
हम्म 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 हम्म
अभी जो पहले नज़र से देखते थे वो अब नज़र उन लोगों का नहीं है।
मतलब चेंज हो गया, नज़र बदल गया, नज़रिया बदल गया।
हाँ, नज़रिया हाँ ना, उनका नज़रिया चेंज, नज़रिया चेंज हो गया।
अच्छा अच्छा।
हम्म।
तो ऐसे ऐसे भी खिलाड़ी हैं, ऐसे ऐसे भी जो पहलवानी करती हैं। माँ नहीं थी, सर पे से माता और पिता का साया हट चुका था, लेकिन करने और कुछ बेहतर करने का जो एक जज्बा था, एक जुनून था, आज इस मुकाम तक पहुंचा दिया है। अलग अलग ज़िले जाती हैं, अपने कर्तव्य से लोगों को खुश कर देती हैं, अपने कर्तव्य से गदगद कर देती हैं, उसके बाद हज़ारों लाखों तालियां बजती हैं, इनके लिए प्राइज़ मिलता है, पैसे भी मिलते हैं, काफ़ी कुछ इनके इनके खैर मकदम के लिए इनके इंतजामात में लगाए जाते हैं। तो हम लगातार आपको अन्य तस्वीरें भी दिखाते हैं, ऐसी भी कहानियाँ हम आपको बताते हैं कि समाज की बेटी किस मेहनत करके इस मुकाम तक पहुंचती है।
थोड़ा इधर हो जाओ।
बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।